Social news 9। Sam Pitroda ने एक बार फिर ऐसा किया है। इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष ने एक बार फिर ऐसी टिप्पणी की है जिससे राजनीतिक तूफान खड़ा हो गया है और सबसे पुरानी पार्टी बचाव की मुद्रा में आ गई है। अमेरिका में विरासत कर की अवधारणा पर पित्रोदा की टिप्पणी को भाजपा ने कांग्रेस पर अपने धन वितरण हमले को मजबूत करने के लिए उठाया है। यह ऐसे समय में आया है जब कांग्रेस सामाजिक, आर्थिक और जाति सर्वेक्षण और संसाधनों के पुनर्वितरण पर अपने घोषणापत्र पर प्रधानमंत्री मोदी के लगातार हमले का मुकाबला करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। पीएम मोदी ने बुधवार को पित्रोदा की टिप्पणी को भुनाते हुए धन पुनर्वितरण के मुद्दे पर तीखा हमला करते हुए कहा, जिंदगी के साथ भी, जिंदगी के बाद भी विपक्षी दल का लोगों को लूटने का मंत्र है। अपनी चुनावी रैलियों में पीएम मोदी ने पित्रोदा की टिप्पणियों को कांग्रेस के खिलाफ अपने व्यापक हमले के रूप में पेश किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि उन्होंने इसके छिपे हुए एजेंडे को उजागर कर दिया है और पार्टी देश के सामाजिक और पारिवारिक मूल्यों से इतनी दूर हो गई है कि वह कानूनी तौर पर लोगों से उनके अधिकार छीनना चाहती है। संपत्ति और जीवन भर की बचत वे अपने बच्चों को विरासत में देना चाहते हैं। अपनी चुनावी रैलियों में पीएम मोदी ने पित्रोदा की टिप्पणियों को कांग्रेस के खिलाफ अपने व्यापक हमले के रूप में पेश किया। उन्होंने जोर देकर कहा कि उन्होंने इसके छिपे हुए एजेंडे को उजागर कर दिया है और पार्टी देश के सामाजिक और पारिवारिक मूल्यों से इतनी दूर हो गई है कि वह कानूनी तौर पर लोगों से उनके अधिकार छीनना चाहती है। संपत्ति और जीवन भर की बचत वे अपने बच्चों को विरासत में देना चाहते हैं। कांग्रेस ने तुरंत ही पित्रोदा की टिप्पणी से दूरी बना ली। जयराम रमेश, जो कांग्रेस महासचिव संचार भी हैं, ने कहा, sam pitroda उन मुद्दों पर अपने विचार बहुत स्वतंत्र रूप से व्यक्त करते हैं जिन्हें वे महत्वपूर्ण मानते हैं। इस विशेष मुद्दे पर भी वह कांग्रेस की आधिकारिक स्थिति को प्रतिबिंबित नहीं कर रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि जो हो रहा है वह ये है कि उनकी टिप्पणियों को संदर्भ से अलग कर दिया गया है और उन्हें प्रधानमंत्री के जानबूझकर शरारती और दुर्भावनापूर्ण जहर भरे अभियान से ध्यान हटाने के लिए सनसनीखेज बनाया जा रहा है। कांग्रेस के लिए दुर्भाग्य से ये पहली बार नहीं है कि sam pitroda ने अपनी अनौपचारिक टिप्पणियों से सबसे पुरानी पार्टी को बैकफुट पर डाल दिया है, खासकर चुनावी मौसम में।